नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ड्यूरेशन Twister में। आज की जो कहानी है ये छह दोस्तों की है और कैसे उन छह दोस्तों को थर्टी फर्स्ट की पार्टी महँगी साबित हुई, इसकी एक डरावनी कहानी हम आपको सुनाने वाले हैं। वो सभी रात के समय उन्हीं के एक दोस्त के खेत पर थर्टी फर्स्ट की पार्टी करने गए थे, लेकिन उस पार्टी में एक बिन बुलाया मेहमान भी पहुँच गया और वो मेहमान इंसान नहीं था। चलिए बढ़ते हैं आज की इस कहानी की ओर, लेकिन उसके पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो ये चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले।
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
हम बचपन से गांव में ही पले बढ़े थे और हम सभी को मांसाहारी खाना बेहद पसंद था। चिकन मटन ये सब हमारे खाने में काफ़ी मात्रा में होता था। ये कहानी है गांव में रहने वाले छह दोस्तों की। ये जो छह दोस्त थे वो गांव में रहते थे और जल्द ही नया साल आने वाला था। और आप सभी को तो पता ही होगा कि नए साल में बहुत से लोगों को अपनी बुरी आदतें पीछे छोड़नी होती है और इसीलिए आखिरी बार जैसा मन करे वैसी पार्टी करने के लिए कैसे सभी लोग थर्टी फर्स्ट दिसंबर का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। इसीलिए ये छह दोस्तों ने प्लान बनाया कि उन्हीं में से एक दोस्त के खेत की झोपड़ी में जाकर थर्टी फर्स्ट की पार्टी करेंगे। और गांव में रहने वाले लोगों को ऐसे खेत में जाकर पार्टी करना बेहद पसंद होता है। आप में से बहुत लोगों ने ऐसी पार्टी की होगी, लेकिन जब ये छह दोस्त खेत पर गए तब उनके साथ जो कुछ भी घटा वो उनके कल्पना के परे था। इन सब ने तय किया कि थर्टी फर्स्ट की रात को खेत पर चिकन पार्टी करेंगे। उनके एक दोस्त के खेत में झोपड़ी थी और ये सब उसी झोपड़ी में चूल्हा वगैरह जलाकर चिकन बनाने वाले थे और ये सब वो रात में करने वाले थे, इसलिए उन्होंने सुबह सुबह इस सब की तैयारी करके रखी। उन्होंने दो बड़े बर्तन लिए थे, एक में वो चिकन बनाने वाले थे और एक में चावल बनाने वाले थे। उन्होंने सारा सामान इकट्ठा कर लिया था, बस अब बचा था वो चिकन, वो भी वो खेत पर जाते जाते रास्ते में लेने वाले थे। तय करने के मुताबिक वो सब शाम को छः साढ़े छः बजे खेत पर जाने के लिए निकले। उनके पास तीन बाइक थी और उन्हीं पर वो छह दोस्त सारा सामान लेकर निकल पड़े थे। मगर उनमें से किसी को भी अंदाज़ा नहीं था कि जिस रात वो सब खेत पर पार्टी करने जा रहे हैं वो रात अमावस की है। फिर भी उन्हें घर से उस खेत तक पहुंचने में आधा घंटा लगने वाला था, क्योंकि उन्होंने इस बार पार्टी करने की जगह बदली थी। इसके पहले वो उनके नज़दीक के खेत पर पार्टी किया करते, लेकिन इस बार कुछ नया करते हैं ऐसा सोचकर वो थोड़े दूरी के खेत पर गए थे।
वो खेत काफ़ी बड़ा था और उसके आसपास का पर्यावरण भी बेहद मनमोहक था, लेकिन उसके आसपास इंसानी बस्ती नहीं थी, इसीलिए वो ज़्यादातर वहाँ नहीं जाते थे। मगर इस बार उन्होंने वही जगह चुनी थी। जाते जाते वो रास्ते में चिकन लेने वाले थे, लेकिन उतने में अचानक से उनमें से एक बाइक पंक्चर हो गई। उन्होंने नीचे उतर के देखा तो ट्यूब में कांच का टुकड़ा घुस गया था। लेकिन जहां उनकी बाइक पंक्चर हुई थी वहां से पंक्चर की दुकान पाँच मिनट की दूरी पर ही थी, इसीलिए कुछ ज़्यादा परेशानी नहीं आने वाली थी। उन छह लड़कों में दो लड़के थे, एक का नाम था ओमकार और एक का नाम था मंदार। ये दोनों उस पंक्चर हुए बाइक पर बैठे थे और इन्होंने उन चारों से कहा कि तुम सब आगे जाओ और आगे जाकर सारी तैयारी वगैरह करो, तब तक हम दोनों बाइक का पंक्चर निकाल के चिकन लेकर आते हैं। वैसे वो चार जन उस खेत की दिशा में जाने लगे और ये दोनों बाइक को धक्का मारते मारते उस पंक्चर की दुकान की ओर बढ़ने लगे। पाँच दस मिनट में वो उस पंक्चर की दुकान पर पहुंच गए और पंक्चर निकालने के बाद वो सीधे चिकन शॉप पर गए। लेकिन उस दिन उस चिकन शॉप पर काफ़ी भीड़ थी, क्योंकि हमारे उस पूरे गांव में वो एक ही चिकन शॉप था और वो थर्टी फर्स्ट की रात थी और थर्टी फर्स्ट की रात में चिकन शॉप पर कितनी भीड़ होती है यह आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उन दोनों को किसी भी हाल में चिकन चाहिए था, इसीलिए वो वहाँ रुके। फिर अगले आधे घंटे में उन्हें चिकन मिल गया, लेकिन तब तक हर जगह अंधेरा छा गया था। फिर ये दोनों चिकन लेकर बाइक से उस खेत पर जाने के लिए निकल पड़े। ओमकार बाइक चला रहा था और उसके पीछे मंदार हाथ में चिकन की थैली लेकर बैठा था। वो दोनों अभी खेत के काफ़ी करीब पहुंच चुके थे। उस खेत पर जाने के रास्ते में एक पुल आता था और उस पुल के नीचे से एक छोटी नदी बहती थी। उस पुल के नज़दीक आते ही मंदार ने ओमकार को गाड़ी रोकने के लिए कहा। उसे जोर की लगी थी। ओमकार ने कहा कि क्यों अब रुका रहा है, खेत पर जाकर ही कर लेना। लेकिन मंदार को बिल्कुल भी कंट्रोल नहीं हो रहा था, इसीलिए वो उससे कहने लगा, अरे दो मिनट रुक, मैं फटाक से जाकर आता हूँ। ऐसा कहकर वो बाइक से नीचे उतरा और चिकन की थैली ओमकार के हाथ में देकर उस पुल के बगल की झाड़ी में गया। उस झाड़ी के बाईं तरफ एक बड़ा आम का पेड़ था। जैसे ही मंदार उस झाड़ी में गया, उसका ध्यान उस पेड़ की तरफ गया। उसे दिखा कि उस पेड़ की पिछली तरफ कोई बैठा है। इसे लगा कि वहाँ कोई आदमी बैठा होगा जो शायद खेत पर पहरा दे रहा हो, और ऐसा सोचकर उसने वो सब नज़रअंदाज कर दिया और वो पलट कर बाइक की तरफ आने लगा। उतने में मंदार के कानों पर एक आवाज़ आई।
वो चूड़ियों का आवाज़ सुनकर वो तुरंत अपनी जगह पर रुक गया और वो आवाज़ उसके पीछे से ही आ रही थी। उसने तुरंत पीछे मुड़कर देखा। जैसे ही उसने पीछे देखा, उसे उस बड़े आम के पेड़ के नीचे एक औरत बैठी हुई दिखी। उस औरत को देखकर मंदार थोड़ा डर गया, क्योंकि उस वक्त रात के साढ़े सात बजकर गए थे और इतनी रात में ऐसे सुमसाम जगह पर ये अकेली औरत यहाँ क्या कर रही है। उस औरत ने लाल साड़ी पहनी हुई थी, हाथ में हरी चूड़ियाँ थी और उस औरत ने पूरे शरीर पर सोने के गहने पहने हुए थे। और इतनी रात में ऐसी कौन सी औरत बाहर भटकती है, यही सवाल मंदार को सता रहा था। और उस औरत को मंदार के वहाँ होने का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था, क्योंकि वो स्तब्ध बैठकर सामने के खेत को घूर रही थी। उस औरत को देखकर मंदार की वहाँ और ज़्यादा रुकने की हिम्मत नहीं हुई। वो तुरंत वहाँ से भाग गया और भागते भागते बाइक तक पहुँचा। वैसे ओमकार ने पूछा, क्या रे मंदार, इतना डरा हुआ क्यों लग रहा है? कुछ नहीं, चल अपन निकलते, बाइक स्टार्ट कर। ऐसा कहकर उसने ओमकार के हाथ से चिकन की थैली ली और उसके पीछे बैठ गया। फिर ओमकार ने बाइक की किक मार के बाइक स्टार्ट की और वो दोनों उस पुल को पार करके खेत की तरफ जाने लगे और अगले पाँच मिनट में वो दोनों उस झोपड़ी तक पहुँच गए। लेकिन उस पूरे सफ़र में मंदार एकदम शांत बैठा हुआ था। उसके आंखों के सामने से वो औरत जा ही नहीं रही थी। वो औरत इतनी रात में इतने हीरे जवाहरात से भरे गहने पहनकर वहाँ क्या कर रही थी, यही सवाल उसे सता रहा था। लेकिन वहाँ सब लोग खाना बनाने में जुट गए थे। उन चारों ने आगे आकर तीन पत्थर लगाकर चूल्हा वगैरह बना दिया था और लकड़ियाँ भी इकट्ठा करके रखी थी। और जैसे ही ये दोनों वहाँ पहुँचे, उन्होंने चूल्हा जलाया और वो खाना बनाने लगे। कोई चावल बना रहा था तो कोई चिकन के छोटे छोटे टुकड़े कर रहा था और मंदार वो चिकन बाहर धो रहा था। उसने चिकन साफ करके अंदर लाया और ओमकार को दिया। सब जन बहुत ही खुश थे क्योंकि उन्होंने बहुत दिनों बाद ऐसी पार्टी की थी। लेकिन मंदार अब भी उसी औरत के सोच में था। उन सबने एक बर्तन में चावल पकने के लिए रखा था और चावल पकने तक वो सब एक साथ बैठकर यहाँ वहाँ की बातें कर रहे थे और देखते देखते वो इधर उधर की बातें भूतों के किस्सों में बदल गई, क्योंकि वहाँ का माहौल ही ऐसा था। आसपास घना अंधेरा, दूर दूर तक फैला हुआ सन्नाटा, इसीलिए हर कोई अपने आप को आया हुआ भूतिया किस्सा बताने लगे। मंदार तो पहले ही डर में था और उसमें उन सबके वो भूतिया किस्से सुनकर उसकी तो और भी ज़्यादा फट रही थी। वो जिस झोपड़ी में खाना बना रहे थे वो झोपड़ी बहुत ही पुरानी थी और उनके एक दोस्त के दादाजी के समय की वो झोपड़ी थी और पुराने ज़माने में नारियल के पेड़ के पत्तों से ऐसी झोपड़ियाँ बनाई जाती थी। चारों बाजू से नारियल के पत्ते लगाकर सब कुछ पैक कर दिया जाता था और वो झोपड़ी भी वैसी ही थी। सभी लोग भूतों के किस्से सुनने में दंग थे, लेकिन उतने में एक आवाज़ आया।
वो आवाज़ सुनकर सभी लोग शांत हो गए और वो आवाज़ कहाँ से आ रहा है इसका अंदाज़ा लेने लगे। वो आवाज़ उनके झोपड़ी के पिछली तरफ से आ रहा था। कोई तो उनके झोपड़ी के पीछे आया था और उस नारियल के पत्ते पर नाखून मार रहा था। इन सबको लगा कि कोई चूहा वगैरह आया होगा, इसीलिए उन्होंने उस पर इतना ध्यान नहीं दिया। थोड़ी देर बाद वो आवाज़ रुक गया। वैसे ही ये फिर से बातें करने लगे, लेकिन थोड़ी देर बाद फिर से वही आवाज़ आया। और वो आवाज़ उसी तरफ से आ रहा था। कोई तो उस नारियल के पत्तों पर नाखून मार रहा था। वैसे ही सब बोले, अरे कौन आया है पीछे? शायद चिकन की खुशबू से कुत्ता वगैरह आया होगा। ऐसा कहकर उनमें से दो लोग उठे और हाथ में बैटरी लेकर झोपड़ी के पीछे कौन है वो देखने के लिए गए। जैसे वो झोपड़ी के पीछे पहुंचे, उन्हें वहां कोई भी नहीं दिखा। वहां कोई भी नहीं था। उन्होंने आजू बाजू भी बैटरी मारकर देखा, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। फिर वो फिर से झोपड़ी में आए और उस वक्त भी उन्होंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन कुछ देर बाद वही आवाज़ फिर से आया। वैसे फिर से दो लोग उठे और दौड़ते हुए पीछे गए, लेकिन इस बार वहाँ कोई नहीं था। उन्हें अब वहाँ क्या हो रहा है कुछ समझ नहीं रहा था। ये ऐसा कौन सा प्राणी है जो आवाज़ निकाल रहा है और पल भर में वहाँ से गायब हो रहा है? ऐसा उनके साथ चार पांच बार हुआ, लेकिन जब भी वो पीछे जाकर देखते थे उन्हें कुछ भी नहीं दिखता था, लेकिन आवाज़ तो आ रही थी। और हवा की बात करें तो बाहर बिल्कुल भी हवा नहीं थी, पेड़ के पत्ते भी नहीं हिल रहे थे, इसीलिए अब उन्हें डर और गुस्सा एक साथ आने लगा। देखते देखते उनके चावल पक गए, अब सिर्फ चिकन पकना बाकी था। फिर उन्होंने वो चावल का बर्तन चूल्हे से नीचे उतारा और चिकन दूसरे बर्तन में डालकर चूल्हे पर रख दिया, लेकिन चूल्हे की लकड़ी खत्म हो गई, इसीलिए उनमें से एक लड़का झोपड़ी के पिछली तरफ रखी हुई लकड़ी लेने के लिए चला गया। लेकिन जैसे ही वो वहां पहुंचा और उसने लकड़ियां उठाई, वैसे ही उसका ध्यान उस झोपड़ी के बाएं तरफ गया। वहां उस कोने में एक औरत खड़ी थी। उसने लाल साड़ी पहनी थी और वो झांक झांक कर झोपड़ी के अंदर देख रही थी। वो सब देखकर उसने उठाई हुई लकड़ियां नीचे फेंकी और वो तुरंत दौड़ते दौड़ते झोपड़ी के अंदर गया। वैसे ही सब लोग उसे पूछने लगे, क्या रे, क्या हुआ, ऐसे भागते हुए अंदर क्यों आया और लकड़ी कहाँ है? वैसे ही उसने बाहर जो कुछ भी घटा वो उन सबको बताया और जैसे ही उसने वो सब बताया वैसे ही मंदार के पैर के नीचे की ज़मीन खिसक गई, क्योंकि जैसे उस लड़के ने बताया बिल्कुल वैसी ही औरत उसने उस आम के पेड़ के नीचे देखी थी। फिर मंदार ने कहा कि उसने भी उस औरत को आते वक्त देखा था और उसने सारा हादसा उसके बाकी के पांच दोस्तों को बताया। लेकिन फिर भी मंदार और वो लड़का जिसने उस औरत को देखा था, इन दोनों को छोड़कर किसी को भी डर नहीं लग रहा था। बाकी सब कहने लगे कि तुम्हें वहम हुआ होगा, रुको हम सब देखते हैं। ऐसा कहकर वो सब झोपड़ी के बाहर आए और झोपड़ी के चारों तरफ देखने लगे, लेकिन उन्हें वो औरत कहीं पर भी नहीं दिखी।
पर घटी हुई घटना की वजह से मंदार और वो लड़का काफ़ी ज़्यादा डर चुके थे, लेकिन बाकी सबको उसमें से कुछ भी डरावना नहीं लग रहा था। फिर थोड़ी देर बाद सब लोग फिर से उस झोपड़ी में चले गए और इस बार उन्होंने लकड़ियाँ भी साथ में ले ली और वो लकड़ियाँ चूल्हे में डालकर उन्होंने चिकन पकाने के लिए रख दिया। चिकन पकने तक उन्होंने फिर से गप्पे मारना शुरू किया, मगर इस बार भूतों के किस्से बताने की किसी की भी हिम्मत नहीं थी। सब लोग कुछ मज़ेदार किस्से बता रहे थे, लेकिन उतने में फिर से उस नारियल के पत्ते का आवाज़ आया और वो आवाज़ असल में कौन निकाल रहा है इसका जवाब किसी के भी पास नहीं था, लेकिन वो आवाज़ थोड़ी थोड़ी देर में लगातार आ रही थी। और इस बार भी दो तीन लोगों ने झोपड़ी के पीछे जाकर देखा, लेकिन अब सब लोग इस आवाज़ से तंग आ चुके थे और सबको डर से ज़्यादा उस आवाज़ की तकलीफ होने लगी थी। लेकिन अब चिकन को चूल्हे पर रखे हुए 20-25 मिनट हो गए थे, इसलिए उन्होंने चिकन पका या नहीं ये देखने के लिए उस बर्तन के ऊपर का ढक्कन हटाया और अंदर देखने लगे। लेकिन जैसे ही उन्होंने अंदर देखा वैसे ही उन सबको एक झटका लगा, क्योंकि 20-25 मिनट से वो चिकन उस चूल्हे पर रखा था और आग भी काफ़ी ज़्यादा थी, पर फिर भी चिकन थोड़ा भी नहीं पका था, वो अब भी पूरी तरह से कच्चा था। फिर उन्होंने फिर से ढक्कन रखा और लकड़ियाँ बढ़ाकर आग ज़्यादा कर दी और फिर से 10-15 मिनट इंतज़ार किया। फिर 10-15 मिनट बाद उन्होंने फिर से बर्तन के ऊपर का ढक्कन बाजू में किया, लेकिन अब भी चिकन वैसे का वैसा कच्चा था। फिर भी उन्होंने लगभग पौने घंटे तक उस चिकन को चूल्हे पर रखा, लेकिन चिकन पकने का नाम नहीं ले रहा था। ये जो कुछ भी घट रहा है ये इंसानी दिमाग से बाहर है और इसके पीछे ज़रूर किसी पिशाची शक्ति का हाथ है, इसका अंदाज़ा सबको आने लगा, क्योंकि ऐसा हो ही नहीं सकता कि पौने घंटे में चिकन ना पके। और उन्होंने जो पानी उस चिकन में डाला था वो गर्म होकर उसमें से बुलबुले निकल रहे थे, मगर चिकन पकने को तैयार नहीं था। अब सबको थोड़ा थोड़ा डर लगने लगा, लेकिन और थोड़ी देर इंतज़ार करते हैं ऐसा सोचकर उन्होंने ढक्कन फिर से उस बर्तन पर रखा और वो सब ये चिकन पक क्यों नहीं रहा है इसकी वजह ढूँढने लगे। लेकिन उतने में वहाँ जो कुछ भी घटा उसके बारे में उन्होंने सपने में भी नहीं सोचा था। जो बर्तन उन्होंने चूल्हे पर रखा था वो अचानक से पलट गया और उस बर्तन में रखा हुआ सारा चिकन उस चूल्हे में गिर गया और देखते देखते उस चूल्हे की आग बुझ गई। और वो सब देखकर उनके दिल की धड़कनें बढ़ने लगी। वो समझ चुके थे कि उनकी उस झोपड़ी में पक्का कोई ना कोई काली शक्ति है। उन्होंने थोड़ा भी समय गवाए बगैर उनकी सारी चीज़ें वहीं पर छोड़कर अपनी बाइक्स की दिशा में दौड़ लगाई और देर किए बगैर बाइक की किक मारकर घर की दिशा में एकदम तेज़ी से बढ़ने लगे।
उन्हें लगा था कि शायद वो घर तक जिंदा ना पहुंच पाए, मगर भगवान की कृपा से वो अपने अपने घर सही सलामत पहुंच गए। लेकिन घटी हुई घटना की वजह से सबकी नींद उड़ चुकी थी। रात भर किसी की भी आंख नहीं लगी और अगले ही दिन उन सबको बुखार चढ़ गया और उन छः के छः जन को एक साथ कैसे बुखार आया, ये बात उनके घर वालों ने उनसे पूछी। पहले तो इन्होंने कुछ बताया नहीं, लेकिन बाद में उन्होंने सारा हादसा अपने घर वालों को बता दिया और वो सब सुनकर उनके घर वाले भी डर गए और उस घटना की गंभीरता देखते हुए उन्होंने ये सब उनके गांव के पंडित जी को बताया। फिर वो पंडित जी सबको बारी बारी मिले और सब कुछ एकदम अच्छे से जान लिया और उसके बाद उन्होंने इस रहस्य से पर्दा हटा दिया। उन्होंने कहा कि काफ़ी साल पहले उस पुल पर आपके गांव के सरपंच ने एक औरत की हत्या की थी। वो औरत दिखने में बेहद खूबसूरत थी, मगर उसकी शादी हो चुकी थी और जब सरपंच ने उस पर ज़बरदस्ती करने का प्रयास किया तब वो अपने आप को बचाने के लिए भागी, लेकिन सरपंच ने उस पुल पर आते आते उस औरत को पकड़ लिया और उसकी वहीं पर हत्या कर दी और उस औरत का आत्मा वहीं पर भटकने लगा। और ये मंदार और ओमकार उसी जगह पर रुके और उनके हाथ में चिकन की थैली थी और शायद उसी चिकन की लालच से वो औरत इनके पीछे आई और उस खेत पर पहुंच गई और इन सबको वहां से भागने के लिए उसने ये सब चाल चली। लेकिन आप चिंता मत करिए, उसे अगर सिर्फ चिकन चाहिए था तो वो उसे मिल गया। अब वो इन्हें तकलीफ देगी ऐसा मुझे नहीं लगता, लेकिन फिर भी मैं इन सबके हाथ पर एक धागा बांध देता हूँ जिस वजह से ये सुरक्षित रहेंगे। फिर उन्होंने वो धागा उन छह लड़कों के हाथ में बांध दिया, लेकिन ये सब अब भी उस सदमे से बाहर नहीं आए थे और उसी वजह से शायद इन्हें बुखार आया होगा। लेकिन फिर तीन चार दिन बाद उनका वो बुखार कम कम होते गया और वो पहले जैसे तंदुरुस्त हो गए। लेकिन फिर उस दिन के बाद उन्होंने गलती से भी रात के समय पार्टी करने का नहीं सोचा और ना ही कभी रात में पार्टी की। इसीलिए दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि शाम के समय ऐसे मांस मटन या फिर तले हुए पदार्थ लेकर नहीं घूमना चाहिए, क्योंकि जो भटकने वाले आत्मा होते हैं वो इस सब की खुशबू से आकर्षित हो जाते हैं और उस पदार्थ के पीछे पीछे चले आते हैं। लेकिन ये हादसे बार बार नहीं होते। इन सारी अमानवीय चीज़ों का एक समय होता है और ऐसी आत्माओं को बहुत से बंधन भी होते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि अमावस को आत्मा की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन दोस्तों, आखिरकार ये सब मान्यताएं हैं और इन सब में कितनी सच्चाई है ये हमें नहीं पता और ना ही हम इस सब के सच होने का दावा करते हैं। आज की जो कहानी है वो हमारे एक सब्सक्राइबर ने हमें बताई थी। इसके पीछे कितनी सच्चाई है ये हमें नहीं पता, लेकिन मनोरंजन के तौर पर अगर आपको आज की कहानी पसंद आई हो या थोड़ा भी डर लगा हो या फिर कुछ अनोखा सुनने को मिला हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं एक और डरावनी और भयंकर कहानी के साथ। धन्यवाद।